सुबह उठकर जो पुरुष स्त्री का ये अंग देख लेता है, वो बहुत ही जल्दी धनवान बन जाता है। नमस्कार, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। मित्रों, आज का ये प्रसंग, आज की वीडियो बड़ी ही अच्छी सीख देने वाली है। बताया गया है कि जो पुरुष सुबह सुबह उठकर इन चीज़ों को देख लेता है, वो बहुत ही जल्दी धनवान हो जाता है। मित्रों, आइए जानते हैं इस कहानी के माध्यम से। वैसे कहा भी गया है, बुजुर्गों की कहावत है, जब कहीं हम जा रहे होते हैं शुभ कार्य को करने को, तो वहाँ शुभ कार्य में यदि विलंब होता है, यदि वो कार्य हमारा बनता नहीं है, तो बुजुर्ग कहा करते थे कि पता नहीं आज हमने कैसे का मुंह देखा जिससे हमें आज ये काम नहीं बना और ऐसे का मुंह देख कर के आए सुबह ही सुबह। मित्रों, बात सत्य है कि भगवान की लाठी जिस व्यक्ति के ऊपर पड़ती है, वो भगवान की लाठी कभी भी आवाज नहीं करती, लेकिन उस लाठी से इंसान मर जाता है, बेपनाह हो जाता है। मित्रों, आइए कहानी शुरू करते हैं। एक बार एक किसी नगर में एक संत महात्मा, बड़े अच्छे संत थे। मित्रों, बता दें संत होते कैसे हैं। संत क्या जिनकी लंबी लंबी जटाएं होती हैं, जो पीले वस्त्र धारण करते हैं, जो लंबा सा तिलक लगाते हैं, जो माला छापा का और शंख गदा आदि रखते हैं, क्या वे संत होते हैं? नहीं, वो तो संत होते हैं। अब आप लोग कह रहे होंगे फिर संत कौन है? संत वो हैं जिनकी आत्माओं में शांति होती है, जिन्हें किसी चीज का मोह होता नहीं है, जो कभी किसी का बुरा नहीं सोच सकते हैं, वो असली संत हुआ करते हैं। मित्रों, ऐसे ही एक संत थे जो भगवान से बड़ा स्नेह किया करते थे, बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे, समय समय पे भगवान का भजन करते रहते थे। जब भी उनका लाभ होता था भगवान को धन्यवाद देते थे, और उनको जब भी कोई पीड़ा होती थी, कोई कष्ट मिलता था, तब भी वो भगवान की शुक्रिया अदा किया करते थे, क्योंकि अच्छा करने वाला, बुरा करने वाला है तो वो परमात्मा ही। भगवान को ही अपनी सारी हकीकत बताते थे और भगवान के बनाए हुए नियमों पे ही चला करते थे। कभी भी किसी के प्रति कोई ईर्ष्या द्वेष भावना नहीं रखते थे। मित्रों, एक दिन वही संत जो पैसा से बहुत दूर रहा कर, उन्हें किसी भी चीज का मोह नहीं था।
आज वे संत महात्मा वहीं भ्रमण करते हुए, घूमते हुए निकल कर जा रहे थे। तो क्या देखा है कि सुबह ही सुबह एक जगह पे, एक स्थान पे एक दुकान है और उस दुकान पे एक व्यक्ति बड़ी अच्छी अच्छी गरम गरम जलेबियों को बना रहा है और एक कढ़ाई में दूध खोल रहा था। मित्रों, आज वो संत महात्मा जी जिस वक्त उस दुकान पर पहुँचे हैं, हलवाई की दुकान पर गरम गरम जलेबियाँ और दूध को दे करके ऐसा मालूम पड़ रहा था मानो ये संत भी इन्हें खाने के इच्छुक हों। वो हलवाई ये सब हकीकत देख रहा था, लेकिन संत ने हलवाई से नहीं कहा, लेकिन वहीं खड़े खड़े देखते रहे। हलवाई ने उसी थोड़ी सी जलेबी और एक कुल्हड़ में दूध दे दिया। आज उन उन गरम गरम जलेबियों का स्वाद लिया और दूध को पी लिया। आत्मा शांत हो गई, दिल से दुआएँ देने लगी उस हलवाई को और परमात्मा को धन्यवाद करने लगे। परमात्मा, आप आज तो आपने मेरे मन को समझ लिया और मुझे भी इन जलेबियों का स्वाद और दूध का स्वाद दिला दिया। आपके लिए बार बार धन्यवाद। मित्रों, वहाँ सुबह ही सुबह बारिश हो चुकी थी, जिससे रास्ते में कीचड़ हो गई थी। जिस रास्ते से संत जा रहे थे उस रास्ते पे बहुत सारा पानी सड़क पर था। जब संत जी वहाँ से आगे को बढ़े तो पैरों से पानी को छप छपाते हुए, कीचड़ को उछालते हुए वहाँ से आगे चले जा रहे थे। क्या होता है कि उनके पीछे एक युवक और उसके साथ में एक स्त्री चले आ रहे थे। मित्रों, आज जैसे ही वो संत वहाँ से आगे को बढ़ते चले गए, लेकिन वो युवक जो था वो संत के बराबर आया और उसके साथ में जो स्त्री थी और एकदम से बाबा जी जो जा रहे थे महात्मा जी, उनके पैरों से जो पानी उछल रहा था, एकदम से उस स्त्री के ऊपर जाकर के वो गंदा पानी गिर गया। कीचड़ भरा पानी जब गिरा, आज जो स्त्री के वस्त्र थे वो गंदे हो गए, उस गंदे पानी से भींग गए। लेकिन जो उस व्यक्ति के साथ में स्त्री थी उसने तो कुछ नहीं कहा, लेकिन जो पुरुष था उस पुरुष ने जाते ही जाते बाबा जी को हजारों गालियाँ दे डाली। जवाब दिया, तुम ढोंगी हो, आडंबरी बाबा हो, तुम इस पानी से निकल करके जा रहे हो, क्या तुम्हें दिखा नहीं इस रास्ते से हम भी जा रहे हैं? तुमने बताओ सारे कपड़ों को गंदा कर दिया, बताओ इसकी मैं तुम्हें क्या सजा दूं? बाबा जी ने कुछ नहीं कहा। जब चुप देखा तो उस व्यक्ति ने बाबा जी के जाकर के आगे बढ़कर उसने नहीं सोचा कि आखिरकार ये बुजुर्ग हैं और एक संत हैं। आज जाते ही जाते ताड़ सीधे गाल पे तमाचा जड़ दिया। मित्रों, जैसे ही गाल पे तमाचा लगा, बेचारे का बुढ़ापे का शरीर तो वैसे भी था, उस तमाचे को बर्दाश्त नहीं कर सके, एकदम से उस गंदे पानी पे ही गिर गए। जैसे तैसे लड़खड़ा वहां से उठे और वहां से उठने के बाद अपने गाल पर हाथ फिराते हुए, अपने गाल को मलते हुए, उस पीड़ा को सहन करते हुए वहां से आगे को बढ़े और परमात्मा से कहने लगे, परमात्मा कैसी है तुम्हारी लीला, वहां तुमने हमें जलेबियों का स्वाद दिलाया, दूध को पिलाया, और यहाँ पर आते ही आते मैंने ऐसा क्या गुनाह कर दिया जो मेरे गाल पे तमाचा जड़ गया ये व्यक्ति। इस तरह से कहा था, कोई बात नहीं, बहुत बहुत धन्यवाद। आज संत जी जब चलते हुए जा रहे थे, उसी रास्ते से वो व्यक्ति और स्त्री जब दोनों चलते हुए गए और जैसे ही वो अपने घर के नजदीक आए, संत जी उस रास्ते के बराबर आए, उस व्यक्ति के घर के सामने आए, तब तक क्या देखा, जो व्यक्ति उन सीढ़ियों से चढ़ता हुआ ऊपर जा रहा था अपने घर की ओर, तो एकदम से वो ऐसी ठोकर लगी, वो वहां सीढ़ियों पर गिर गया, काफी चोट लग गई। उस स्त्री ने आवाज लगाई, इतनी तेज चीखी जो आसपास के पड़ोसी लोग सब दौड़े दौड़े चले आए। क्या हुआ? देखा इस व्यक्ति के तो बहुत चोट लग गई, ये कैसे हुआ? उस स्त्री ने इशारा कर दिया, ये सब जो हुआ है, जो ये बाबा जी हैं, बाबा जी भी खड़े खड़े देख रहे थे कि इस बाबा जी की वजह से हुआ है। जवाब दिया, वो कैसे? सारी हकीकत बताई है, क्योंकि इसके गाल पे तमाचा इन्होंने मारा था, इसने ऐसी बद्दुआ दे दी जिससे आज ये व्यक्ति जमीन पे गिर गया, इसके चोट लग गई। मित्रों, बाबा जी को घेर लिया, बोले तुम संत हो, अरे संतों का ये काम नहीं होता है कि उनके अंदर क्रोध नाम की चीज नहीं होती है। जो आपने क्रोध में आकर के आज इस बच्चे को, इस व्यक्ति के लिए तुमने श्राप दे दिया, ये अच्छा नहीं किया, इससे बहुत सारी चोट आ गई। मना कर दिया। बाबा जी ने कहा, क्यों पागल बन रहे हो, मैंने तो कुछ नहीं किया है, जो जैसा करता है उसे वैसा फल मेरा परमात्मा दे देता है। व्यक्ति ने कहा कि मैंने इसके गाल पे तमाचा मारा था। बाबा जी ने कहा, हाँ मेरे गाल पे तमाचा तुमने मारा था, लेकिन मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? बोले, इस स्त्री के ऊपर तो तुमने जल को फेंका था, गंदा पानी डाला था। उसी वक्त वो बाबा जी कहते हैं, दोस्तों मेरा मान रहे हो, मेरा दोस्त था, लेकिन इस स्त्री के ऊपर पानी गया, इस स्त्री ने कुछ नहीं कहा, लेकिन इस व्यक्ति ने क्यों कहा? जवाब दिया उन लोगों ने कि ये इसकी पत्नी है और ये अपनी पत्नी से प्रेम करता है, इसलिए इसकी ये प्रेमिका है। प्रेम की वजह से इसने तुम्हारे गाल पे थप्पड़ मारा। जवाब दिया, कोई बात नहीं, इसके प्रेमी ने मेरे गाल पे थप्पड़ मारा, लेकिन मेरे प्रेमी ने इस व्यक्ति के गाल पे थप्पड़ मार दिया। तुम्हारा प्रेमी कौन है? संत जी ने बताया, जब नगर के लोगों ने पूछा, मेरा प्रेमी वो परमात्मा है जो हर किसी से प्रेम करता है, यदि जो भी उससे प्रेम करता है वो उससे प्रेम करता है। इसीलिए तो कहा है कि परमात्मा की लाठी कभी आवाज नहीं करती है, चोट बहुत पहुंचाती है। मित्रों, तब बताया कि हमें उन बाबा जी के स्त्री का ऐसा अंग देख लेने से इंसान धनवान हो जाता है, उसे कभी कष्ट नहीं मिलता। ये चार चीजें बताई गई हैं। यदि सुबह सुबह आपको दिखाई दे जाएं तो मान लो ये शुभ संकेत मिल रहे हैं, आपका काम बहुत जल्दी बन जाएगा। जब आप किसी कार्य को करने को जाते हो, सुबह सुबह यदि आपको गाय दिखाई दे जाए तो वो अच्छा संकेत माना जाता है, क्योंकि गाय के अंदर 33 कोटि देवी देवताओं का निवास होता है। मित्रों, नंबर दो बताया है, घर से निकलते ही यदि आपको संत महात्मा मिल जाएं, पीले वस्त्रों वाले मिल जाएं, तो समझ लो आपको शुभ संकेत हो रहा है, क्योंकि पीले वस्त्रों में भी भगवान के दर्शन ही हुआ करते हैं। नंबर तीन बताया, रास्ते में यदि छोटा बच्चा आपको मिल जाए तो समझ लो कि आपको अच्छा संकेत हो रहा है। अंतिम और आखिरी बात बताई है कि जिस व्यक्ति को घर से बाहर निकलते समय सुबह सुबह यदि एक सुहागिन स्त्री मिल जाए, एक पतिव्रता स्त्री मिल जाए, तो वो भी एक शुभ संकेत माना जाता है। वो व्यक्ति बहुत जल्दी धनवान बन जाता है। मित्रों, आपको यह वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, मोटिवेट करने वाली कहानी के साथ। तब तक के लिए सभी भक्तों को जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय हिंद।